नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त हाजिर हूं एक बार फिर से Box Office का कलेक्शन लेकर के कि आखिर Prabhas की Salaar और shahrukh khan की dunki ने कितनी कमाई की है। क्या वाकई में Salaar जो है वो Box Office पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है? कितनी मूवी के रिकॉर्ड अब तक Salaar के द्वारा तोड़े गए हैं? आपको बता दें कि केजीएफ यूनिवर्स के डायरेक्टर प्रशांत नील ने सुपरस्टार Prabhas को अपनी नई फिल्म में जिस तरीके से पेश किया है उसका क्रेज दर्शकों में लगातार बरकरार है। फिल्म के एक्शन सीन्स थिएटर्स में जनता की भरपूर तालियां सीटियां बटोर रहे हैं और कहानी दर्शकों को काफी ज्यादा अटेंशन भी बांधती हुई नजर आ रही है। इस क्रेज का फायदा फिल्म को Box Office पर जम करके मिलता हुआ नजर आ रहा है। बता दें कि Salaar का total Indian box office collection इस वक्त दो सौ चौवन करोड़ के पार हो चुका है। वहीं अगर हम ग्लोबल यानी कि world wide box office collection की बात करें तो Salaar ने मात्र चार दिनों में 450 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें कि अपने पहले ही वीकेंड पर Salaar ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 402 करोड़ रुपए कमा लिए थे। वहीं दूसरी ओर shahrukh khan की फिल्म dunki भी रिलीज हुई है, जो कि shahrukh khan की इस साल में तीसरी फिल्म है। इससे पहले उन्होंने जवान और पठान मूवी भी, अ, लाई थी, थिएटर्स में रिलीज हुई थी। लेकिन अगर बात हम उनकी तीसरी फिल्म dunki की करें तो लोगों को कुछ खास प्रभावित नहीं कर पा रही है। साउथ सिनेमा और बॉलीवुड के बीच Box Office की इस जंग में बॉलीवुड का बुलबुला एक बार फिर से फूटता हुआ नजर आ रहा है। बता दें कि shahrukh khan के स्टारडम का जादू दो फिल्मों के बाद ही धीमा होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं 22 दिसंबर को रिलीज हुई Prabhas की Salaar ने बॉलीवुड को एक बार फिर से पटखनी दे दी है। बता दें कि dunki ने पहले ही दिन 30 करोड़ रुपए की ओपनिंग की, जबकि Prabhas की Salaar ने पहले ही दिन यानी कि ओपनिंग की जो कमाई है वो पंचानवे करोड़ रुपए से पार कर दी थी। दरअसल Prabhas की Salaar ने shahrukh khan की पठान, रणबीर कपूर की पिक्चर एनिमल को भी पछाड़ दिया है। इसी के साथ ही जवान का कलेक्शन भी अब Salaar के आगे फीका पड़ता हुआ नजर आ रहा है। बता दें कि Salaar ने चार दिनों में जिस तरीके से ताबड़तोड़ कलेक्शन किया है, इसको देख करके आ, माना जा सकता है कि आने वाले दिनों में Salaar जो है वो जल्दी हजार करोड़ रुपए का कलेक्शन क्रॉस कर लेगी। बता दें कि जिस तरीके से Salaar ने महज चार दिनों में दो सौ चौवन रुपए करोड़ की कमाई की है, तो वहीं shahrukh khan की पठान ने चार दिनों में केवल 220 करोड़ रुपए की ही कमाई की है, और जबकि रणबीर कपूर की एनिमल ने चार दिनों में 245 करोड़ रुपए ही कमाए थे। बता दें कि Prabhas की फिल्म ने पहले ही दिन से वर्ल्ड वाइड Box Office पर एक सौ करोड़ रुपए से ज्यादा के कलेक्शन के साथ शुरुआत की थी। अब सोमवार को भी फिल्म ने सॉलिड कलेक्शन के साथ ये माहौल बना दिया है कि इसका सफर तगड़ी कमाई लेकर के आने वाला है। बता दें कि फिल्मों की कमाई के सामने स्पीड ब्रेकर बनकर आने वाले सोमवार को भी Salaar की कमाई सॉलिड बनती हुई नजर आ रही है। क्रिसमस का फायदा फिल्म को खूब मिला, इसने एक और सॉलिड कमाई वाला दिन दर्ज किया है। दरअसल सैकनिल्क की रिपोर्ट बताती है कि सोमवार को Salaar ने इंडियन Box Office पर 42 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया है। रविवार को फिल्म ने बासठ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई की और इसी के साथ ही इस फिल्म ने 200 करोड़ रुपए का कलेक्शन आसानी से पार कर लिया था। अब चौथे दिन के कलेक्शन के बाद इसने चार दिनों में दो सौ चौवन करोड़ रुपए से ज्यादा का नेट कलेक्शन कर लिया है। दरअसल वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी फिल्म को आने वाले दिनों में छुट्टियों का भरपूर फायदा मिलेगा, जहां तीन दिन में Salaar ने वर्ल्ड वाइड Box Office पर 402 करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया था, तो वहीं सोमवार के बाद इसके वर्ल्ड वाइड ग्रॉस अब 450 करोड़ नजर आ रहे हैं। दरअसल Prabhas के हिंदी वर्जन को भी बहुत सॉलिड स्क्रीन काउंट मिलने की उम्मीद कम ही थी, लेकिन गुरुवार शाम से खेल बदलता हुआ नजर आ रहा है और shahrukh khan की हिंदी फिल्म dunki के बावजूद Prabhas की फिल्म को एक सॉलिड मौका मिला है। दरअसल हिंदी दरअसल हिंदी ऑडियंस भी Prabhas की इस फिल्म को खूब एंजॉय कर रही है। पहले दिन 15 करोड़ से थोड़ा ज्यादा नेट कलेक्शन करने वाली Salaar ने रविवार को 21 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस किया। पहले वीकेंड में फिल्म के हिंदी वर्जन का कलेक्शन तिरपन करोड़ रुपए था। वहीं सोमवार को भी Salaar के हिंदी वर्जन ने सॉलिड कमाई की और रिपोर्ट्स बताती है कि इस बीच जो कलेक्शन है वो 14 से 15 करोड़ रुपए के बीच है। चार दिन में Salaar के हिंदी वर्जन ने Box Office पर अड़सठ करोड़ रुपए के ज्यादा का नेट कलेक्शन किया है। फिल्म को लेकर के हिंदी मार्केट में ठंडा माहौल नजर आ रहा था, लेकिन dunki जैसे बड़ी फिल्म इसके सामने खड़ी थी। उस हिसाब से तो Salaar के हिंदी वर्जन की कमाई बहुत ही दमदार नजर आ रही है। आपको बता दें कि Prabhas की फिल्म अब जल्द ही वर्ल्ड वाइड Box Office पर 500 करोड़ और भारत में 300 करोड़ पार करती हुई भी नजर आएगी। फिल्म का हिंदी वर्जन भी बड़ी तेजी से 100 करोड़ का मार्क तय करने की ओर बढ़ रही है। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि जिस तरीके से फिल्म को लेकर के लगातार ऑडियंस में उत्साह देखने को मिल रहा है, तो इस बीच मेकर्स ने फिल्म का मेकिंग वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें Salaar का ह्यूज सेट और साइड एक्टर्स की भयंकर भीड़ दिख रही है। बता दें कि एक मिनट इकतीस सेकंड के इस वीडियो में फिल्म और फिल्म के बनने के पीछे की पूरी जर्नी को दिखाया गया है। Prabhas, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन और डायरेक्टर प्रशांत नील दिखाई दे रहे हैं। दरअसल इस पूरे वीडियो को यूट्यूब पर अब तक करीब दो मिलियन व्यूज भी मिल चुके हैं। यानी कि फिल्म को तो लोग रिस्पांस दे ही रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से इस फिल्म के मेकिंग शॉट्स सामने आए हैं उसको भी लोग जो है जम करके प्यार दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि ये फिल्म पूरी तरीके से जो फर्स्ट हाफ है वो फिक्शन की दुनिया पर आधारित है, जो कि लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रही है और लोग जो है Prabhas के एक्शन सीन्स को देखने के लिए थिएटर पहुंच रहे हैं। और लोगों का कहना है कि जिस तरीके से बड़े पर्दे पर Prabhas की एक्टिंग है, प्रशांत नील का डायरेक्शन है, ये काफी ज्यादा शानदार है, लाजवाब है। हालांकि साउथ में तो लोग भरपूर तरीके से Prabhas के फैन हैं, लेकिन अगर बात हम हिंदी वर्जन की करें तो कल तक लोगों को ये लग रहा था कि जो shahrukh khan की फिल्म dunki है उससे कंपटीशन ले पाना Salaar के लिए बहुत टफ होगा और dunki के सामने तो Salaar बिल्कुल ही हिंदी सिनेमा में टिक ही नहीं पाएगी। लेकिन आज की डेट में जहां स्क्रीन्स भी Salaar को हिंदी वर्जन में कम मिल रहे थे, तो अब की डेट में जिस तरीके से फैंस थिएटर्स में बढ़ रहे हैं Salaar देखने के लिए और dunki को अवॉइड कर रहे हैं, तो ऐसे में अब थिएटर्स में बाकायदा स्क्रीन्स भी बढ़ाए जा रहे हैं ताकि Salaar फिल्म को और भी दर्शक जो है वो हिंदी वर्जन में देख सके। इसी के साथ ही एडवांस टिकट बुकिंग की बात करें तो उसकी तादाद भी कहीं ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक एक दिन में जो लोग हैं वो पांच पांच मिलियन टिकट्स बुक करवा रहे हैं, जो कि अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड है। और यही वजह रही है कि इस फिल्म ने रिलीज होने से पहले ही जवान और पठान जैसी बड़ी फिल्म जो मानी जा रही थी उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि ये फिल्म जो है वो साल 2023 की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बनी है, जिसने कि पंचानवे करोड़ के साथ ओपनिंग की है और ये Prabhas की अब तक के करियर की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म भी बनी है। बता दें कि अगर हम Prabhas के करियर की बात करें तो अभी तक Prabhas ने कई सारी हिट फिल्में दी है, जिसने कि एक दिन में 100 करोड़ से भी ज्यादा का आंकड़ा पार किया है, जिसमें बाहुबली, बाहुबली टू, साहो, आदि पुरुष और Salaar जैसी फिल्में शामिल हैं, जिसका अपने आप में यह आंकड़ा दिखाता है कि Prabhas जो है वो काफी ज्यादा सुपरस्टार बन चुके हैं और जिस तरीके से उनकी फिल्में रही है, बाहुबली के बाद से उनका जबरदस्त क्रेज पूरे के पूरे पैन India में देखने को मिला है और यही क्रेज अब Salaar में भी देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से यह माना जा रहा है कि बाहुबली टू ने जैसे एक हजार करोड़ का कलेक्शन पार किया था, ठीक उसी तरीके से Salaar भी बॉलीवुड गैंग को धूल चटाते हुए ये एक हजार करोड़ रुपए का कलेक्शन आराम से पार कर लेगी। फिलहाल इस पूरे खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।